आगे बढ़ने से पहले मैं आप सुभी को बचाना चाहूंगा भारत की सबसे बड़ी गेमिंग प्लैटफॉर्म रेडी एनना के बारे में जहां पर आप लोग किर्केट फुटबॉल और 160 प्लस गेम्स खेल कर लाखो और क्रोडर रुपे जी सकते हो इसके साथ ही आपको इसमें डकुमेंटेशन और रजिस्टेशन में कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी तो अभी नीचे दियो गए पेंट कमेंट से आप लोग इने वाट्स आप और टेलिग्राम कॉन्टैक्ट जरूर कीजिए दुस्तो आईपेल 2-22 का सीजन पहुत ही जल शुरू होने वाला है कि इवल दो दिन का समय और रहे हैं हम सभी को आईपेल 2-22 का अगाज होतावत दिखाई देने वाला है आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे टीम ब्रॉयल चैलेंजर बैंगलोर के बारे में आरसीबी की टीम की तरफ से आज क्या कि बड़ी अपडेट निकल कर आई है मैं आप सभी को इस वीडियो में बताने वाला हूँ विराट कोली को लेकर एक बहुती बड़ी गुड नियूस है साती में आरसीबी प्रैक्टिस कैम से एक बड़ी अपडेट निकल कर आ रही है और आईपेल 2022 में आरसीबी के टीम के तरफ से हम सब एक नया फिनिशर फिनिशिंग करते वे नज़र आएगा तो अगर आप लोगों को यह सारी अपडेट जानी है तो वीडियो को आप लोग एक लाइक ज़रूर करेगा साती में चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बैल को ज़रूर दबा दे चलिए दोस्तो वीडियो को बिना किसी देरी के शुरू करते है दोस्तो आईपेल 2020 का सीजन दो दिन बाद शुरू होने वाला है 26 मार्च को आईपेल 2020 का पहला मुकाबला CSQ और KKR के भीच खेला जाएगा जिसके एक दिन बाद जाने की 27 मार्च को RCB के टीम पंजाब के अगेंस भीडेगी आप सभी को पता है किस बार RCB एक अलग रूप में नज़र आएगी एक अलग टीम RCB की इस बार खेलेगी क्योंकि इस टीम में आपको एपी डिवलिस नहीं दिखेंगे साथी में विराट कोली as a captain आप सभी को नहीं दिखेंगे तो इसलिए ये सीजन RCB के टीम के लिए काफी अलग सीजन और डिफरेंट सीजन रहेगा लेकिन अच्छी बात है कि इस सीजन RCB के स्कौर काफी बैलेंस है और प्लेंग 11 को अगर हम RCB के टीम की देखते हैं जो कि दोस्तो एक left arm fast baller है और पहली बार RCB के टीम को जोइन कर रहे हैं इस practice game में नोन ने गेंद बाजी की काफी practice करी और दोस्तो आप सभी को बता दे कि पहले मुकाबले में डैविड विली की प्लेंग 11 में जगा बनने वाली है अगली बड़ी update की बात कर ले तो यह निकल कर आई है विराट कोली को लेकर तो विराट कोली आज फाइनली अपना तीन दिन का quarantine period पूरा कर लेंगे और आज RCB के टीम के practice को विराट कोली जोइन करने वाले हैं जोकि सभी विराट कोली और RCB के fans के लिए बहुती बड़ी good news है हाले कि दोस्तो आई पर शुरू होने में केवल दो दिन और रहे हैं लेकिन विराट कोली दो-तीन दिन practice करते हैं हम सभी को नजर आएंगे RCB के टीम के practice camp है देखा जिन्होंने बैटिंग में काफी जादा time अपना spend किया और RCB के टीम के recent practice video में हम सभी को दिखाई दे रहा है कि हर्षल पटेल sixes और साथी में लंबे-लंबे shorts के practice करते हुए दिखाई दे रहे हैं RCB के टीम की बैटिंग depth हम सभी को number 9 तक देखने को मिल जाएगी जो कि किसी भी टीम की शाद IPL 2022 में नहीं है आप लोग को दोस्तो हर्षल पटेल की बैटिंग देखकर कैसे लगा आप लोग comment करके जरूर बताएं साथ ही में दोस्तों आप लोग हमारे टेलिग्राम को जोइन करेगा क्योंकि टेलिग्राम पर आपको RCB से related और IPL 2022 की news सबसे पहले मिलती है और इस चैनल की नोटिफिकेशन बैल को भी जरूर दवा देना क्योंकि नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलेगी और आप लोग हमारे वीडियो उसको सबसे पहले देख पाओगे तो चलिए दोस्तों आप वीडियो को यह पर आइंड कर लेते हैं और मिलते हैं अपनी अगली वीडियो में